हेलो दोस्तो वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सिविल एठ होम इस्टे होम एलर्ण सिविल इंजिनेरिंग विद माई यूट्यूब चैनल इन अ इनोवेटी वेप दोस्तो मैं आपके लिए डेली डेफिनेशन लेकर आ रहा हूं उन टर्म्स की जिसमें हम हम जाल लेंगे कि दोनों की डेफिनेशन क्या होती है अगर आपने वीडियो आज पूरा देख लिया तो दोस्तो आपको कोई भी डाउट्स इन दोनों टर्म से रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं रहने वाला है तो दोस्तो पहले हम देखते हैं कि डेफिनेशन क्या होती है दोस्तो देखते हैं पहले डेफिनेशन क्या दी हुए होती है वह थी है पर्मेबिलिटी इस डिफाइंड एज दोस्तो इस चीज को अपने दिमाग में बिल्कुल याद रखे लेजिए जहां पर भी प्रमेबिलिटी का नाम आएगा वहां पर इंटर कनेक्टिंग वोईट बोलना बहुत ही नेसेसरी है उसके बिना प्रमेबिलिटी बिल्कुल इनकंप्लीट है तो दोस्तों यहां पर देखते हैं क्या है प्रमेबिलिटी का मतलब प्रमेबिलिटी किसी भी मटेरिल की वो प्रोपर्टी होती है जिसकी वजह से वो अपने अंदर से वाटर को पास क करा देता है उसे ही हम परिमेबिलिटी कहते हैं और यहां पर सबसे इंपोर्टेंट बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं सी पेज इसी से रिलेटेड मैं आपको बताने जा बता रहा हूं कि interconnecting voids बोलना जरूर ही है बिना interconnecting voids के permeability नहीं हो सकती ठीक है दोस्तों जिस भी material में interconnecting voids होते हैं वो ही अपने अंदर से किसी भी liquid या water को pass करा सकता है अब हम example से जानते हैं कि यह work कैसे करता है और यह क्या होता है तो दोस्तों हम पहले देखते एक्जांपल के थूह आपको समझाने की कोशिश करूआ, माल लीजे यहां पर यह आपके पास एक बोड़ी है, जिसके अंदर सेंड पार्टिकल है, यहां पर यह आपके पास यह सेंड पार्टिकल है, आप इनमें देख रहे होंगे, बहुत सारे ऐसी इंटरकनेक्टिंग वो या कोई भी लिपीड ऊपर से सीधर नीचे जा सकता है बहुत प्रहें ऐसे आपको मिल जाएंगे यहां पर रास्तेगर आप देखना चाहेंगे इसे ही हम कैसे है प्रमेबल सेंड या फिर प्रमेबल कोई भी क्ले कंक्रीट कुछ भी हो सकता है यहां पर वह अब आपको बतात किस मोस्ट इम पर्मेबल और ऱीयुश्ट मिस्ट पर्मेबल कंक्रीव में हमारे पास दोस्तों देखे लेजिए यहां पर एग्जमपल देखे लेजिए नके कंपन से हैं यहां पर देखे लेग जि को बताया मैं अपको बत भुभि ऑश्था सब से ज्यादा गाली पर्मे लेगरी में रखते हैं तो दोस्तों सबसद्द है लीस्ट पर्मेबल होती है मतलब इन में से पानी बिलुकुल भी पास आउट नहीं हो सकता ठीक है और ग्रेवल सबसे जादा क्या होता है हमारा सबसे जादा प्रमेबल बोडी होती है फिर से यहां पर समझ लीजिए मैंने डाला वर यह बाहर निकल गया अब बात करता हूँ किले कि आपके पास यहां से यह यह देख लिए मैंने क्ले मैंने आप Currently मैंदर एक लीटर पानी डाला लेकिन वह एक लीटर पानी महीं निकल पाया सारव का सारा नहीं निकल पाया केला में लिके प्रोपेटिकों क्या कहते हैं और इसी टाइब के मैटेरियल को प्रमेबल और इंपर्मेबल मैटेरियल कह सकते हैं ठीक है दोस्तों थैंक यूफ वॉचिंग दोस्तों अकर आपको किसी भी डेफिनेशन की रिक्वार्मेंट तो प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख झाल-ख मुझे रिक्वार्मेबल लिखिनेशन ‫ freezer प।ो झाल-ख दिरके कमेंटे हैं और इंपर सकते हैं ओIFA झाल-ग्ग्ट झाल